तो हमें स्वर सब्दा का पतार छोड़कर बर सब्दा की तरफ हमारी नजर बन जाता है जाए हो ग्रस्ती क्यों ना हो जादा तर ग्रस्ती सादू लोग इन चीजों से अलग होते हैं करेग्रेस्टि एक सुप्द करना चाहिए कि ने करना चाहिए उस पर बात चुछ ली है बगवान को पाते हैं बनेख को मैं एक शब्द बोलों सबस्केना क्योंकि सूत्रों का उचार मैत पढ़ने के जहां पर कुछ नमदारवनीब वो लोग भी हो, तो सुत्रों का उचार ने ड़ते हैं, कल यूग में ऐसा कोई नहीं है, इसके इरदे में एक मिश्कता हो, बुस्त्रियों के लिए भी है और पुर्षों के लिए भी है, ऐसा एक सूत्र है, वो ये न सोचे कि मेरे मन में कभी परपुरुष और परस्त्री के वो लेक नहीं आया, अगर वो ऐसा सोच रहे है, वो अपने आपको असार है, हमारे मन में ना होते हुए भी कभी कभी पर बुर्ष यापस वो लेक होते हैं, और अगर ग्रस्त ये सोचते हैं, हमें तो कोई जूरती नहीं प्रसम मोड़ने की, क्योंकि हम तो रोज ही करते है अगर वो प्रसम नहीं मोड़ता है, तो वो समते वेशनों से जुड़े हुए वेशनों में जिरुख रहेगा, इसलिए प्रसम जो है, वो ज्यान दे में बढ़ता है, दोध दे में बढ़ता है, अग्यान दे में बढ़ता है, लेकिन जो पोरे होते हैं, प्रका नहीं परन्तु अगर कोई क्रस्ति के मिले को तो प्रस्व मोरनी की पूरती नहीं है, अगर ऐसे वो बलेखे में हैं तो साथ आना उनको भी प्रस्व पढ़ता है अगर वो प्राश्चित नहीं करते हैं गीता के तीसरे द्याय में तेंटिस बाश लोग है, सद्रिशाओं चेष्णति इसक्या प्रफृत्य न्याहिवान, ज्यानी भी अपनी प्रफृत्ति के सद्रिशाओं चेष्णा करता है, इसलिए प्रस्व मोरना बहुत जरूपी है, चाहे वो नामदारण होत है, बोदवन् एक जो अध्यात्मों शास्ति पढ़ते हैं, उन लीला चरेतर में से सूद्रबाट निकला है, आप जांते हो, सूद्रबाट के व्याख्यान किया अचारे जिन, और अचारे जिन का बोलना, उनकी शिश्यों ने लिख के रखा, उन सारे लिखे हुए कार्जों पे जो मिठा है, उसको खरड़ा बोलते हैं हमारे प्रमिद्या के पाशा, कुछ सालों बाद हमारे पुर्वत श्री बुर्दर श्रीवास और इसे दांते अरिवास, दोनों जोने मिलके, उन कच्छे घड़ों को टठा गिया, उसकी बनकी स्थल्पोथी, स्थल्पोथी को सुरूती तु है, उसको खरड़ा बोलते हैं प्रमिद्या का श्री थर्टी नाइन नंबर का बचन है, फोटी एक नंबर का अचारता है, वो बचन मैं नहीं बोलोगा, आप लोग सुद्रवाट फोलना, बाद में देखना, बगवान कहते हैं कुछ बासे ऐसी हैं जिसकर नाश नहीं होता समझ जाओ इशारा, उस पक्ष में, उस पीका में इक पक्ष है, परियत्ने दाटी वानते हैं, ऐसा पक्ष है, जो लोग स्कन कोती बढ़ चुके हैं, शायद उनको याद आजाएगा वो पक्ष में, उस पक्ष का अर्ज क्या है, कि अगर कोई प्राश्चित करता है, तो उ एक पार के प्राश्चित में दोश्व का प्रस्व नहीं पुड़ता, वो यह सोचे, कि हमसे तो दुबारा करती होने वाली हमको प्रस्व पुड़े, अरे ऐसा नहीं है, आज अगर प्रस्व मोडते हो, तो सो मेंसे दो टक्के तुमारा प्रस्व उखेगा, और तुमारा क कि अ हुझता ही है, भुरुरुक्रिया होते नहीं तो चुठता नहीं प्रसव घैकऊंदा गलत गलत, प्रैष्चित यह को भुय होता है इतनी महत्यों की विधिय है कि उसी स्थल्क होती थी, 139 नंबर का बचन है, कि किसी की विदि को हमने पात्र होना थी, अब को लना स्थल्क होती, जो स्थल्क होती जानके है, उसमें पक्षय बड़ा महत होता, जो दुख मिल करता, जीतू जी परमादिया, उसको कोई बड़ा मर्व लुक परमादिया किरायस रता है, जो प्रैष्टी नहीं करता, क्यों हो हमसनल्ह हो बखोर्य बअगर भूसद्ल हो, अगर वो दुख करता है, बहुती कि बैठते में से इंसाहि मानन सीक, वाकीश, शाहरी बट दोश होती है, कोई क्या हों हैं ड्र Praise God Dr. आ बखुद sud, जोड़के और भी तो बहुत सारे दोश रहे हैं कि रस्तियों के लिए पांच प्रकार की अविदिया में ताहिए समय थोड़ा है इसको इसको किस्टेशन करना है तो बहुत समय जाएगा संशेव में हम पहिना कई पांच अविदियों में भसे हुए हैं तो ग्रस्तियों चैन भसे पृतियों दोते हैं तो प्रहस तो थोड़के यह भाष molar ही बड़ेगा उसके लिए टॉड़के थिरका प्रैशं करते हैं कोंगे इस प्रैश्चिन नहीं करनी कि दूड़ते हैं को कि हम तुम हृत वह जोठते हैं पर दोते हैं, फिर मेला होता है, तुम एक बार दोगे कब्रे भैंक देते हो, क्या? नहीं ना भैंक देते हो, उसी तरह हमारे में वे तो दोश हैं पर्यत में दाटी मातूते हो. प्रेद में से वो अपनी वास्नाओं को रोपता है, लेकि कलियू का प्रभाव, उस्थान, व्यक्ति, समय, प्दाठ, इन सब के प्रभाव से सद्रशम चेश्टते सुस्या, ज्यानवान व्यक्ति को भी उस चीज़ का असर होता है, जो भी ओमत है, अगर जरट है, तो भी वो नर्बेद करता है, नर्बेद मतलब ज्यान से पहले, विछने सद्डी में तो उसको दोश जड़ेगи, वो न in जलाना जानता है, विछने सद्डी में जल प्र महां जो फर्मा दी हूँ, शार अधाथरों मा ज़न हो स्द्डी मेंने उसको निलियु ऑगा, ज्या निया होग सब करते आने हैं और करते रहना क्यों कि सब्सक्राइब करता है कि अपने दोषों का फेछले को वर्थमान का और बविष्थे बदर है इसे कही नामदारख पुराने देखे हैं